क्या आपके पास कोई पुराना एंड्रॉइड फोन है जिसका आप यूज नहीं करते, ऐसे कहीं ड्रॉअर में पड़ा हुआ है, धूल मिट्टी खा रहा है, तो भाई वो पड़ा पड़ा सड़ जाएगा, उसका यूज करो। उस पुराने एंड्रॉइड फोन को आप CCTV camera बना सकते हैं और अपने घर में लगा सकते हैं और यहां पर आपके CCTV camera लगाने के पैसे भी बच जाएंगे और वो पुराना जो फोन पड़ा है ना उसका यूज भी हो जाएगा। क्योंकि आज के वक्त में भाई security की जरूरत सबसे ज्यादा रहती है और ऐसे में अगर आप मार्केट से CCTV camera खरीदते हैं तो एक CCTV camera की किट जो है ना वो भाई पंद्रह हजार से बीस हजार रुपए तक की आ जाती है। तो ऐसे में आप पुराने फोन को CCTV camera में कन्वर्ट करके पैसे भी बचा सकते हैं और उस CCTV camera को आप कहीं पर भी लगा सकते हैं, चाहे आप इसे घर में लगाएं, खेत में लगाएं, फार्म हाउस में लगाएं या फिर ऑफिस में लगाएं या फिर आप अपने घर के किसी भी डायरेक्शन में किसी भी एंगल पर लगा सकते हैं। और ऐसा जरूरी नहीं कि आप इसे अपने घर में ही लगाएंगे, अगर आपके घर से दूर कहीं कोई लोकेशन है दो तीन चार किलोमीटर पांच किलोमीटर, तो वहां पर भी आप इसे लगाएंगे तब भी आप इसे अपने घर में बैठे बैठे मतलब मॉनिटर कर सकते हैं। तो काफी कमाल की ट्रिक है। तो चलिए मैं आपका यहां पर टाइम पास नहीं करता हूं, फटाफट से बताता हूं कि सब कुछ कैसे करना है। बट उसके पहले वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर देना और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मेरा नाम इरफान और आप देख रहे हैं itech. तो यहाँ पर मेरे पास दो एंड्रॉइड फोन है और ये वाला जो फोन है ये पुराना फोन है और इसे मैं CCTV camera की तरह यूज करूंगा और ये जो वाला डिवाइस है इसे मैं वो फुटेज को देखूंगा। तो यहाँ पर पहले आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आपको एक ऐप इंस्टॉल करनी है और ये जो ऐप है ना ये दोनों smartphone में इंस्टॉल करनी है, यानी कि पुराने डिवाइस में भी इंस्टॉल करनी है और आपका जो डिवाइस है जिसमें आप फुटेज देखेंगे उसमें भी ऐप को इंस्टॉल करनी है। तो दोनों में मैंने ऐप को इंस्टॉल किया और दोनों में एक साथ में ओपन करके दिखा देता हूं। तो यहाँ पर दोनों ऐप जो है वो ओपन हो रही है और मैं इसे परमिशन दे देता हूं। दोनों में आपको परमिशन देनी है, परमिशन देने में गड़बड़ी की तो ये ऐप जो है वो काम नहीं करेगी, इसका आपको खास ध्यान देना है। तो यहाँ पर मैं एग्री कर देता हूँ, सारी चीजें कंप्लीट कर देता हूँ। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको जीमेल से login करना होगा, बट एक बात का ध्यान रखना कि आपको एक ही Gmail ID से login करना है, यानी कि इसमें आप जो Gmail ID login करेंगे वही Gmail ID आपको इसमें भी login करना है, यानी कि सेम Gmail ID दोनों में आपको login करना होगा। तो चलिए फटाफट मैं login कर लेता हूं। login करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। ऑलरेडी मैंने पहले कनेक्ट किया हुआ था इसलिए अभी यहाँ पर मेरी फुटेज बता रहा है, बट आपको ऐसा बताएगा नहीं। बट आपको कैसे कनेक्ट करना है वो मैं आपको बता देता हूं। जैसे कि ये वाला मेरा पुराना डिवाइस है, ठीक है। अब इस डिवाइस को मुझे CCTV camera बनाना है तो मुझे सिंपल है इस वाले बटन पे क्लिक करना है। यहां पर एक बटन देखने को मिल जाएगा, इस वाले बटन पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहां पर क्लिक करेंगे तो ये कहेगा आपको turn this into camera mode, यानी कि मैं इसे camera मोड में टर्न कर देता हूं। तो यहां पर रन पे मैं क्लिक कर दूंगा और ये जो डिवाइस है ना ये camera मोड में चला जाएगा, ठीक है। अब ये देखिए यहाँ पर ये टाइमर चालू हो गया है और जैसे ये आ, मतलब जाता है camera मोड में तो यहाँ पर मैं इसकी फुटेज जो है यहाँ पर देख पाऊंगा। आप देख सकते हैं स्क्रीन जो है वो ब्लैक हो चुकी है, बट यहाँ पर मैं एक जो क्लिक करूंगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कनेक्ट हो गया। हाय हेलो हेलो हेलो, देखिए मैं मैं दिख रहा हूँ, ठीक है, इससे दिख रहा हूँ, इससे दिख रहा हूँ, मैं इसको इसको ऐसे कहीं पर भी लेके जाऊंगा, ये इससे मैं दिख रहा हूँ, ठीक है। ये देखिए ये ये बिल्कुल स्टेबल है, बट ये फोन में हिला रहा हूँ और आप देख सकते हैं ये वाले डिवाइस में जो है वो फुटेज रोटेट करिए, यहाँ पर रोटेट नहीं, रोटेट नहीं करिए। देखिए इसका camera नहीं चल रहा है, देखिए इसका camera नहीं चल रहा है, इसका camera चल रहा है, ठीक है, इसका camera. और आप देख सकते हैं स्क्रीन भी बिल्कुल मतलब लॉक हो चुकी है, मतलब यहाँ पर हमारी बैटरी भी काफी ज्यादा बचने वाली है। और अगर आप बैक camera यूज करना चाहते हैं तो सिंपल है, सारा कंट्रोल आपको इस डिवाइस से करना है, इस डिवाइस को कुछ भी नहीं करना है, बस इस डिवाइस को आप रख दीजिए। अब देखिए यहाँ पर ये बैक camera नहीं बता रहा है, ये अभी फ्रंट camera बता रहा है, ठीक है। अब मुझे इसका बैक camera यूज करना है तो यहाँ पर आपको एक बटन मिल जाएगा इस कंट्रोल डिवाइस से, तो सिंपल आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये बैक camera में चला गया। अब आप देख सकते हैं ये बैक camera बता रहा है, ठीक है। मैं यहाँ पर फोन घुमा रहा हूँ और ये बैक camera, तो ये देखिए मुझे बता रहा है, ठीक है, अब ये मुझे बता रहा है। तो इस तरह से मतलब आप बैक camera और फ्रंट camera जो है वो यूज कर सकते हैं। और ऑलमोस्ट आप इसी डिवाइस से सारी चीजें कंट्रोल कर सकते हैं। देख सकते हैं कि भाई आपके ये वाले मतलब जो CCTV camera बनाया हुआ जो फोन है इसकी बैटरी कितनी है, और यहाँ पर आप इसका माइक वगैरह ऑफ कर सकते हैं, स्पीकर ऑन कर सकते हैं, स्क्रीन को रिकॉर्ड करना स्टार्ट कर सकते हैं, और भी बहुत सारे जैसे कि टॉर्च का यहाँ पर फीचर्स मिल जाता है, फुल स्क्रीन का फीचर्स मिल जाता है, और भी कुछ सेटिंग्स है। तो एक तरह से कहें तो भाई फुल्ली कंट्रोल मिल जाता है आपको इस डिवाइस का, और ये सारी चीजें इंटरनेट पर चलती है, यानी कि आपको इस डिवाइस के अंदर एक सिम कार्ड जो है वो लगाना होगा और इंटरनेट मतलब ऑन कर देना है बस इसके अंदर, और इसके बाद आप कहीं दूर बैठकर अपने इस पुराने वाले फोन को एज अ CCTV camera की तरह कंट्रोल कर सकते हैं। अब एक और बात मैं आपको बताना चाहूंगा, देखो वैसे अगर आपको CCTV camera अमेजॉन फ्लिपकार्ट से खरीदना है तो आप देखोगे तो बहुत महंगे महंगे होते हैं, बट हमारा Telegram Channel है वहां पर आपको हर एक प्रोडक्ट काफी सस्ते में मिलेगा। देखिए खाली CCTV camera की बात नहीं कर रहा हूं, CCTV camera के अलावा भी बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट है वहां पर आपको सस्ते में मिलेंगे, यानी कि वो सारे प्रोडक्ट मिलेंगे जिन पर डिस्काउंट चल रहा होगा, ऑफर चल रहा होगा या फिर कैशबैक मिल रहा होगा। उन सभी प्रोडक्ट की लिंक आपको हमारे Telegram Channel पर मिल जाएगी। तो अगर आप हमारे Telegram Channel ज्वाइन करेंगे तो पैसे भी बचा पाएंगे और टाइम भी बचा पाएंगे। तो मेरे टेलीग्राम की लिंक जो है वो मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप क्लिक करके उसे ज्वाइन जरूर से करें। तो वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा, साथ साथ में पैसे बचाने वाला लगा, तो भाई वीडियो को लाइक जरूर से कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा, खास तौर पर उन लोगों को जिनके पास ऐसा कोई पुराना फोन पड़ा हुआ है, ताकि वो भी अपने उस पुराने फोन को CCTV camera बना के पैसे बचा पाए। तो वीडियो को जम के शेयर कीजिएगा व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर, ट्विटर पर, इंस्टाग्राम पर, जहां पर भी आप कर सकते हैं। और ऐसे वीडियो अगर आप आगे भी देखना चाहते हैं, सिंपल चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तब तक ध्यान रखना दोस्तों, टेक केयर, बाय।